Hello friends, English with Sameer Classes में मैं समीर आप सबका वेलकम करता हूँ। आज हम पढ़ने जा रहे हैं The Art Of The Essayist written by Arthur Benson. इसका फर्स्ट और सेकंड पार्ट ऑलरेडी मैं डाल चुका हूँ, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो बेहतर यही होगा दोस्तों कि आप फर्स्ट और सेकंड पार्ट पहले देख लें ताकि यह पार्ट आपको अच्छे से समझ आ जाए। तो फिर आइए इसका थर्ड पार्ट शुरू करते हैं। It is with these rudimentary and inexplicable emotions that the essayist may concern himself, even though the poet be forbidden to do so, and the appeal of the essayist to the world at large will depend upon the extent to which he experiences some common emotion, sees it in all its bearings, catches the salient features of the scene, and recalls it in vivid and impressive speech. निबंधकार इन मौलिक और अकथनीय भावनाओं की परवाह कर सकता है, भले ही कवि ऐसा करने से मना कर दे, और बड़े पैमाने पर दुनिया के लिए निबंधकार की अपील इस बात पर निर्भर करेगी कि वह किस हद तक कुछ आम भावनाओं का अनुभव करता है, इसे इसके सभी आचरण में देखता है, दृश्य की मुख्य विशेषताओं को पकड़ता यानी गौर करता है और इसे ज्वलंत तथा प्रभावशाली भाषण में दर्ज करता है। रूडिमेंट्री का मतलब मौलिक, इनएक्सप्लिकेबल की हिंदी अकथनीय और एक्सटेंट हद यानी सीमा को कहते हैं। The essayist is therefore to a certain extent bound to be a spectator of life. He must be like the man in Browning's fine poem, How It Strikes a Contemporary, who walked about, took note of everything, looked at the new house building, poked his stick into the mortar. निबंधकार इसलिए एक निश्चित सीमा तक जीवन का एक दर्शक होने के लिए बाध्य है। वह ब्राउनिंग की सुंदर कविता हाउ इट स्ट्राइक्स आ कंटेम्पोरेरी में उस आदमी की तरह होना चाहिए जो बाहर जाता है, हर चीजों पर गौर करता है, नए भवन का निर्माण देखता है, अपनी छड़ी को मोर्टार में डाल देता है। मोर्टार सीमेंट मोरंग कंक्रीट से बने मसाले को कहते हैं। He stood and watched the cobbler at his trade, the man who slices lemons into drink, the coffee roaster's brazier, and the boys that volunteer to help him turn its winch. उसने कॉफी रोस्टर की अंगीठी को देखा और कुछ लड़कों को देखा जो स्वेच्छापूर्वक उसकी घिरनी यानी चरखी को घुमाने में मदद कर रहे थे।
विंच का मतलब चरखी यानी घिरनी होता है। He glanced over books on stalls with half an eye and flyleaf ballads on the vendor's string and broad edge bold print posters by the wall. उसने अपनी एक आँख से स्टॉल्स पर रखी किताबों पर नजर डाली। उसने उस विक्रेता के स्टॉल पर टंगी गाथा गीत के उड़ते पन्नों को देखा और उसने दीवार पर लगे उस पोस्टर को देखा जो काफी मोटे-मोटे अक्षरों में प्रिंट था। He took such cognizance of men and things. If any beat a horse, you felt he saw. If any cursed a woman, he took note. उसने मनुष्यों और वस्तुओं के इस हस्तक्षेप के अधिकार को महसूस किया। यदि किसी ने घोड़े को हराया, आपको लगता होगा कि उसने देखा। यदि किसी ने किसी महिला को कोसा या श्राप दिया तो उसे पता चला होगा। At stared at nobody, they stared at him and found less to their pleasure than surprise. He seemed to know them and expect as much. उसने किसी को नहीं घूरा था, फिर भी लोग उसे घूरते रहे और उन्होंने आश्चर्य की तुलना में अपने आनंद को कम पाया। ऐसा लगता था कि वह उन्हें जानता था और उनसे उतना ही उम्मीद करता था। कॉग्निजेंस का मतलब हस्तक्षेप होता है। That is the essayist material. He may choose the scene, he may select the sort of life he is interested in, whether it is the street or the countryside or the sea beach or the picture gallery. But once there, wherever he may be, he must devote himself to seeing and realizing and getting it all by heart. देखा जाए तो यही है निबंधकार का हथियार यानी विशेषता या फिर गुण। वह किसी भी दृश्य या पहलू को चुन सकता है। वह जीवन के किसी भी भाग को चुन सकता है जिसमें वह दिलचस्पी रखता है, चाहे वो गली, देहात या फिर कोई समुद्री किनारा या भौतिकतावाद को दिखाने वाली कोई तस्वीर का दृश्य। लेकिन जहाँ कहीं भी वह जाता है या फिर जा सकता है, उसे उन चीजों को देखने और महसूस करने के लिए खुद को तल्लीन करना होगा और उसे अपने जहन में उतार लेना होगा। The writer must not be too much interested in the action and conduct of life. लेखक को जीवन के व्यवहार और कार्यविधि में बहुत ज्यादा दिलचस्पी नहीं लेनी चाहिए। If he is a politician or a soldier or an Emperor or a ploughboy or a thief and is absorbed in what he is doing with a vital anxiety to make profit or position or influence out of it. If he hates his opponents and reviles his friends, if he condemns, despises, disapproves, he at once forfeits sympathy and largeness of view. यदि वह एक राजनेता है या सैनिक या एक सम्राट या खेती करने वाला कोई लड़का या फिर एक चोर ही क्यों ना हो, वह जो भी कर रहा है उसे उसमें रम जाना चाहिए, बिना किसी लाभ, पद या प्रभाव की चिंता किए। यदि वह अपने विरोधियों से नफरत करता है और अपने दोस्तों को सम्मान देता है, यदि वह निंदा करता है, घृणा करता है, असहमति जताता है, तो वह तुरंत ही सहानुभूति और देखने की चाह खो बैठता है। He must believe with all his might in the interest of what he enjoys, to the extent at all events of believing it worth recording and representing. But he must not believe too solemnly or urgently in the importance and necessity of any one sort of business or occupation. उसे अपनी पूरी शक्ति के साथ विश्वास होना चाहिए कि वह जिस विषय का आनंद लेता है वह उसमें रुचि रखता है, उन विषयों के विश्वास परक सीमा तक जिसको ध्यान में रखा जा सके और उसकी प्रस्तुति की जा सके। लेकिन यह बात भी है कि उसे किसी भी व्यवसाय या धंधे को जरूरत से ज्यादा उसके महत्व और आवश्यकता को व्यक्तिगत या अनिवार्य रूप से लिए जाने पर विश्वास नहीं करना चाहिए। The eminent banker, the social reformer, the forensic pleader, the fanatic, the crank, the Puritan, these are not the stuff out of which the essayist is made. He may have ethical preferences, but he must not indulge in moral indignation. He must be essentially tolerant and he must discern quality rather than solidity. प्रसिद्ध अर्थशास्त्री, समाज सुधारक, अदालती पैरोकार, कट्टरवादी, सनकी, नैतिकतावादी ये वो नहीं हैं जिनसे निबंधकार बना है। वह नैतिकता को तवज्जो दे सकता है, लेकिन उसे नैतिक रोष में शामिल नहीं होना चाहिए। उसे अवश्य ही सहनशील होना चाहिए और उसकी पहचान दृढ़ता से नहीं बल्कि उसके गुणों से होना चाहिए।
फॉरेंसिक प्लीडर का मतलब अदालती पैरोकार होता है। फैनेटिक कट्टरता को कहते हैं। क्रैंक का अर्थ सनकी होता है। प्यूरिटन नैतिकतावादी को कहते हैं। इंडल्ज की हिंदी लिप्त यानी शामिल होना होता है। टॉलरेंट का हिंदी मतलब सहनशील। डिसर्न पहचान को कहते हैं। और रही बात सॉलिडिटी की, इसका मतलब दृढ़ यानी मजबूत होता है। He must be concerned with the pageant of life as it weaves itself with a moving tapestry of scenes and figures rather than with the aims and purposes of life. उसे जिंदगी के तमाशे की चिंता करनी चाहिए, जैसा कि यह दृश्यों और आकृतियों की चलती टेपेस्ट्री के साथ खुद को बुनता चला जाता है, बजाय जीवन के लक्ष्यों और उद्देश्यों के। He must, in fact, be preoccupied with things as they appear, rather than with their significance or their ethical example. उसे वास्तव में चीजों के साथ व्यस्त होना चाहिए जैसा कि वे दिखाई देते हैं, बजाय उनके महत्व या उनके नैतिक उदाहरण के। I have little doubt in my own mind that the charm of the familiar essayist depends upon his power of giving the sense of a good-humored, gracious, and reasonable personality and establishing a sort of pleasant friendship with his reader. मुझे अपने स्वयं के मन में थोड़ा संदेह है। प्रसिद्ध निबंधकार का आकर्षण एक अच्छे, विनम्र, शालीन और उचित व्यक्तित्व का बोध कराने की उसकी शक्ति पर निर्भर करता है और अपने पाठक के साथ एक सुखद मित्रता स्थापित करना होता है। One does not go to an essayist with a desire for information or with an expectation of finding a clear statement of a complicated subject. That is not the mood in which one takes up a volume of essays. कोई नहीं जाता किसी निबंधकार के पास किसी जानकारी की इच्छा के लिए या फिर इस उम्मीद में कि उसे किसी पेचीदा मामले का सीधा या आसान हल मिल सके। लेकिन यह वह तरीका नहीं है जिसमें कोई व्यक्ति निबंधों का विस्तार शुरू करता है, यानी वॉल्यूम्स लिखता है। What one rather expects to find is a companionable treatment of that vast mass of little problems and floating ideas which are aroused and evoked by our passage through the world, our daily employment, our leisure hours, our amusements, and Diversions, and above all, by our relations with other people. All the unexpected, inconsistent, various simple stuff of life, the essayist ought to be able to impart a certain beauty and order into it, to delineate, let us say, the vague emotions aroused in solitude or in company by the sight of scenery, the aspect of towns, the impressions of art and books, the interplay of human qualities and characteristics, the half-formed hopes and desires and fears and joys that form so large a part of our daily thoughts. जिसे कोई भी ढूँढने की आशा नहीं करता। छोटी-छोटी उस विशाल समस्याओं और बहने वाले विचार समूहों का मिलनसार व्यवहार है, जो दुनिया के माध्यम से हमारे मार्ग, हमारे दैनिक रोजगार, हमारे अवकाश के समय, हमारे मनोरंजन और विविधताओं के कारण पैदा हुई और जगाई गई हैं। और इन सबसे ज्यादा अन्य लोगों के साथ हमारे संबंधों के द्वारा निबंधकार जीवन की सभी अप्रत्याशित, असंगत, भिन्न-भिन्न सरल सामग्री को लेकर एक निश्चित सौंदर्य और व्यवस्था प्रदान करने में सक्षम होना चाहिए। इसका चित्रण करने के लिए कहते हैं अस्पष्ट भावनाओं को एकांत में या संगति में दृश्यों के अवलोकन, शहरों के स्वरूप, कला और किताबों की छाप, मानवीय गुणों और विशेषताओं के अंतर, अधूरी उम्मीदों और इच्छाओं और भय और खुशियों से जगाया जाता है, जो हमारे दैनिक विचारों का बहुत बड़ा हिस्सा होता है। डेलीनिएट का मतलब चित्रण करना होता है। The essayist ought to be able to indicate a case or a problem that is apt to occur in ordinary life and suggest the theory of it, to guess what it is that makes our mood resolute or fitful. निबंधकार को ऐसे किसी मामले या समस्या को इंगित करने में सक्षम होना चाहिए जो सामान्य जीवन में होने के लिए उपयुक्त हैं और इसके सिद्धांत का सुझाव देते हैं, और इस बात का अनुमान लगाने के लिए भी कि वह क्या है जो हमारे मूड को दृढ़ या फिट बनाता है। Why we act.
Consistently or inconsistently, what it is that repels or attracts us in our dealings with other people, what our private fancies are. क्यों हम लगातार या असंगत रूप से कार्य करते हैं? यह क्या है जो अन्य लोगों, जो हमारे करीबी रिश्तेदार हैं, के साथ हमारे बर्ताव में हमें विकर्षित या आकर्षित करता है? The good essayist is the man who makes a reader say, Well, I have often thought all those things, but I never discerned before any connection between them, nor got so far as to put them into words. अच्छा निबंधकार वह शख्स होता है जो एक पाठक यानी रीडर को कहता है, बहरहाल मैंने अक्सर उन सभी चीजों के बारे में विचार किया, लेकिन मैंने उनके बीच किसी भी संबंध से पहले कभी नहीं सोचा और ना ही उन्हें शब्दों में रखने के लिए इतना दूर हुआ। And thus the essayist must have a great and far-reaching curiosity. He must be interested rather than displeased by the differences of human beings and by their varied theories. इस प्रकार निबंधकार के पास विस्तृत और दूरगामी जिज्ञासा होनी चाहिए। उसे इंसानों के मतभेदों और उनके भिन्न-भिन्न सिद्धांतों यानी विचारों से नाखुश होने के बजाय उनमें दिलचस्पी लेनी चाहिए। He must recognize the fact that most people's convictions are not the result of reason but a mass of associations, traditions, things half understood, phrases, examples, loyalties, whims. उसे इस तथ्य को पहचानना चाहिए कि अधिकांश लोगों का विश्वास तर्क का परिणाम नहीं होता है, बल्कि एक लोगों का समूह, परंपराएँ, आधी अधूरी सोची गई चीजें, कुछ शब्द समूह यानी वाक्यांश, कुछ उदाहरण, निष्ठा या सनक होता है। He must care more about the inconsistency of humanity than about its dignity, and he must study more what people actually do think about than what they ought to think about. उसे इंसानियत की असंगति का ज्यादा ध्यान रखना चाहिए बजाय इनकी पहचान के, और उसे इस चीज का ज्यादा अध्ययन करना चाहिए कि लोग आखिर सोचते क्या हैं बजाय इस चीज के कि आखिर उन्हें सोचना क्या चाहिए।
He must not ashamed of human weaknesses or shocked by them, and still less disgusted by them. But at the same time, he must keep in mind the flashes of fine idealism, the passionate visions, the irresponsible humors, the salient peculiarities that shoot like sun rays through the dull cloudiness of so many human minds and make one realize that humanity is at once above itself and in itself, and that we are greater than we know. For the interest of the world, to the ardent student of it, is that we most of us seem to have got hold of something that is bigger than we quite know how to deal with, something remote and far off, which we have seen in a distant vision, which we cannot always remember or keep clear in our minds. इंसानों की कायरता को लेकर उसे शर्मिंदा नहीं होना चाहिए या फिर उनके द्वारा चौके जाने पर, और उसे उनसे कम ही घृणा करनी चाहिए, बल्कि ऐसे में उसे श्रेष्ठ आदर्शवादिता के पहलुओं, भावुक दृष्टि, गैर जिम्मेदाराना हास्य, प्रमुख विशिष्टताओं को अपने मस्तिष्क में रखना चाहिए, जो इतने सारे मानव मस्तिष्क के धुंधले बादलों में से सूर्य की किरण की भांति वेग से निकलते हैं और हर किसी को एहसास कराते हैं कि इंसानियत खुद से ऊपर और खुद में है, और जितना कि हम जानते हैं हम उससे कहीं ज्यादा बड़े हैं। दुनिया के हित के खातिर इसके उत्साही छात्र के लिए, जैसा कि हम में से अधिकांश को लगता है, हमने कुछ पकड़ रखा है जो हमारी जानकारी से भी ज्यादा बड़ा है, और इससे कैसे निपटा जाए शायद यह हमें भी नहीं पता, या फिर बहुत दूर और सबसे दूर जिसे हम हमेशा याद नहीं रख सकते या अपने मन में बसा के नहीं रख सकते। The supreme fact of human nature is its duality, its tendency to pull different ways, the tug of war between devil and baker, which lies inside our restless brains. मानव स्वभाव का सर्वोच्च तथ्य इसका द्वंद्व है। भिन्न भिन्न तरीकों से खींचने की इसकी प्रवृत्ति शैतान और बेकर के बीच रस्सा कशी जैसा है जो हमारे दिमाग के अंदर है।
डेविल एंड बेकर यह एक पुरानी कथा है शैतान और बेकर की, जिसमें बेकर कम वजन के ब्रेड बनाकर ढेरों पैसे कमा लेता है। फिर शैतान आता है और उसकी रोटियां और बेईमानी का दौलत से भरा बैग उठा ले जाता है और अंत में वह बेकर अपनी खुद की टोकरी में ही कैद उस शैतान की पीठ पर दिखाई देता है। And the confessed aim of the essayist is to make people interested in life and in themselves and in the part they can take in life, and he does that best if he convinces men and women that life is a fine sort of a game in which they can take a hand, and that every existence, however confined or restricted, is full of outlets and pulsing channels, and that the interest and joy of it is not confined to the politician or the millionaire, but is pretty fairly distributed so long as one has time to attend to it and is not preoccupied in some concrete aim or vulgar ambition.
और जो निबंधकार का माना गया उद्देश्य है वह है लोगों में जीवन के प्रति रुचि पैदा करने के साथ ही साथ उनके खुद में भी रुचि पैदा करना और उस भाग में भी जिसे वे जीवन में अपना सकते हैं। और यदि वह ऐसा करके मनुष्यों और स्त्रियों को समझाता है कि जीवन एक तरह का प्यारा सा खेल है जिसमें वे कुछ निर्धारित करने में प्रभावशाली बन सकते हैं, तो ऐसा करके वह सबसे अच्छा कार्य करता है। और यह भी बताना, संसार में मौजूद हर एक व्यक्ति, भले ही वह कैद है या प्रतिबंधित, उसे किसी भी रास्ते पर चलने और किसी भी दिशा में जाने की आज़ादी है। और अनुराग और आनंद मात्र राजनेताओं या करोड़पतियों तक ही सीमित नहीं है, बल्कि यह बड़ी निष्पक्षता से बांटी गई है। जब तक किसी के पास इसमें भाग लेने का वक्त है वह भाग ले सकता है, मगर भौतिक उद्देश्य या अस्पष्ट महत्वाकांक्षा को लेकर नहीं। तो दोस्तों, The Art Of The Essayist का Part-3 यहीं कंप्लीट होता है। इसका नेक्स्ट पार्ट मैं बहुत जल्दी लाता हूँ।